वेल्कम टूब पिश्यमेकर दस्तो आज एक 15 नॉवंबर 2020 और 15 नॉवंबर 2020 से समंधित बिहार करेंड़ फेर्ष और शाथ ही राष्टर उन्तर राष्टर घटनाउसित करेंड़ फेर्ष के जितने भी प्रश्ण बनेंगे वो सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा लेकिन जो पिछले वीडियो मैंने आपसे प्रश्ण पोचा था सबसे पहले उसे देख लेते हैं तो पिछले वीडियो का हमारा प्रश्ण तक हाली में बिहार राजी के किस जीले का उन्चासवा वर्स गाउंट मनाया गया है मैंने आपको यहां से दिया था और आपको इस प्रश्ण का राइट अंसर बताए था और यहां पर हम चलेंगे सीधे पहले प्रश्ण के लेकिन उसे पहले बता दूँँ कि जो लोग घर बैटे विपेसे और सीडिप्यों एक्जाम के तयारी में लगए है तो हमारे पाने के लिए वीपेसी मेकर आप को डाउनलोड करें और वहां से मेंबर्शिप राप्ट करने के बाद यह सारे फीडियाप को वहां से आप एकसास कर पाएंगे और शाथे साथ ऑनलाइन टेश्टर सरीज में भाग ले पाएंगे और यहां पर आट जार से देख लोग रि देख के किस मदबनी पेंटींग कि कलाकार को पदमसरी अवाट से सम्मानित कया गया है इंप्रश्ट है बिहार practition Fed Church के दरिश्टि कों से बहूत बहूत जादा इंप्राइंवर इस परशनी का हमारा राइट आमसर ऐ consumer option number B, यानि की दुलारी देवी इस परशनी का सिप्र दर होगा अलताद। option number B यहाँ पर इसका राइट आमसर है। अब यहाँ पर आपको पतार'll की मद्वनी पेंटिंग क्लाकार दुलारी अब यहां पर देखिए हम बात कर रहे थे पदमसरी सम्मान जो यह भारत सरकार के द्वारा भारते नागरिकों को दिया जाने वाला सम्मान है और आपको यह ध्यान एकना है कि सम्मान की जो स्रेनी में कुल मिला के चार सम्मान है नागरिकों को दिया जाने वाला तो इन्में से जो भारत का सरवत्य नागरिक्ष बांगोर यह भारत रहतन है दूसरा है पध्म गुपीवोसन तीसरा है पध्म भूसन और चोथा पध्म सरी तो यहूं मतलब के आपको याद रखना है कि सबसी मतलब जो अन्तिम हैं जो refill है यह पदमसरी है, यह complete जानकारी यहां से आप लोग याद रखे, अब यहाँ पर हम चलेंगे दूसरे प्रशने पर, हमारा दूसरा प्रशन होगा कि हाली में बिहार भादपास संगठन के किस मंत्री को National Fertilizers Limited Board का निदेशक बनाए गया है, यह भी एक important प्रशने और इस प्रशने प्रशने के हाली में बिहार के किस जीले में पहला बटरफ्लाइ पार के बनने जा रहा है, यह most important प्रशने हो सकता है क्योंकि इसी तरह का एक प्रशने मैं आपको पहले बताया था, थोड़ी दर्मी मैं आपको इसकी जान करें दूँगा, लेकिन यहाँ पर जान लेते हैं इस प्रशने का right answer क्या होगा, बिहार के किस जीले में फहला वाट रहतास जीले के महतपूर्ण धार्मिक अमंग इको परटन स्थल तुतला भवानी में राजी का परत्रवाई पार्क बना जाएगा, यह घोशना अभी हाल ही में राजी सरकार के द्वारा किया गया है, और साथ ही इसके निकट हरबल पार्क भी बना जाएगा, अब यहाँ अगला पार्क बटरफलाई पार्क से परटन को और बढ़ावा मिलेगा और छेत्र की एको सिस्टम में भी सुधार होगा, यह आपको यहाँ पर ध्यान लखना है, अब यहाँ पर चर्चा हुए रहतास की तो रहतास की बारे में हमने कुछ पॉइंट को एड़ कि हाली में 10 दौश नुमबर को रहतास का 49 सथाबना दिवस मना गया है, कम्प्लीट जनकारी में आपको साथ एक से दो दिन पहले ही दिया था, यह रहतास जीले का भी हाली में 10 नुमबर 2020 को 49 सथाबना दिवस मना गया है, और बात है, रहतास की तो रहतास पटना परमंजल के अंदरग जो कि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताइता कि बिहार रज मतलब कर सकते हैं, पहला मंकी पार्क का start का अस्थापित के आ जा रहा है, यह रहतास तो आपको कि भोषणह भी हाली ही में क्या गया था, यह व्यार्या झिले के अर्राही हिंगना ग्राम में इसका निर्मान की अगर आपको यह धियान के अखना है कि बिहार का पहला मंकी पार्क अर्यलिया में और शादे साथ बिहार का पहला बैटरफॉलाई पार्क रोहतास में अस्थाप्रित क्या जा रही दोनों घोसना अभी हाल ही में दोनों करेंड फैर्स की स्रेनी में है अब यहाँ पर हम चलेंगे चौथे प्रशन पर हमारा चौथा प्रशन के भोजपुरी फिल्म की अभिनेत्री इस्मिर्ती सिंदा ने किस फिल्म में रावडी देवी का किरदार निभाई है इंपोर्टन हो सकता है ये प्रशन और इस प्रशन के अगर हम राईट आंसर की बात के हैं तो इसका राईट आंसर option नमल D यानि की लाल्टेन इस प्रशन का राईट आनसर लालटेन एक मॉबी का नाम है अब यहाँ पर आपको इस प्रश्ट में बदा दूँ कि भोचपुरी अभिनेत्री स्मिर्ती सिन्दा फिल्म लाल्टेन में रावडी देवी की किरदार निवाई है हलागे इस फिल्म की सूटिंग पूरी कर ली गए है प्रतु लॉगडाउन के करण यह रिलिज नहीं हो पाए थे तो यह जानकार यहां साब को ध्यान एकना अब यहां पर बात आई है लाल्टेन की और कही ना कही इसके पीछे यह भी उद्धिष था कि जो लालो य Оदम है यह बिमार प्रॉषर है tiver और उनके संबान में जब वह वह वैपस बिहार आ रहे थे पट्ना रहे थे इनके सम्मान में ये लालतन लगा गया था जिसका वजन है चेटन तो ये भी जनकारी आपको ध्यानतने कोई दिन पहले ही मैंने आपको ये बताया था I hope कि आपको ये सार चीज़े याद होगे अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले प्रश्ण पर हमारा अगला होगा प पहले परमोद चंद्रमोदी को राजसवा के महासचीव के पदपर न्युक्त क्या गया है ये आपको ध्यान लखना परमोद चंद्रमोदी इस परश्ण का राइट अंसर होगा और यहाँ पर हमने अगले पाइंट में लिखा है कि उन्होंने डाक्टर पी टी के रामाचार लुका और हमने यहाँ पर अगले पाइंट में लिखा कि परमोद चंद्रमोदी उनेशव बैरासी बैज के भारते राजसु सेवा के रिटार्ड अधिकारी है और शाथ साथ के अंद्रिया परदक्ष करवोड के पुर्व अध्यक्ष भी है तो यह भी आपको यहाँ से ध् भंग नहीं किया जा सकता है और हमारा अगला परटने के राजस्भा में सदस्थ 6 वर्षों के लिए चुने जाते हैं और जक्ति इसके एक तिहाई सदस्थ से परतियक दूसरे वर्ष शेवानिवरित होते हैं तो था उन्हें एक नए निर्वाचित सदस्थ द्वारा परति इस्थापित क्या जाता है और इस परकार से राजस्भा कभी भी भंग नहीं होता है तो यह भी आपको यहां से ध्यान रखना है अब चले हम चलेंगे अगले पर हमारा अगला होगा च्छटा परश्ण यह पर आपको इस प्रशनी वारे में विश्तृत जानकारे दे दो क् के प्रश्ण बनने की संभावना है तो यहाँ पर मैंने लिखाए कि ब्रेटिस से भारती लेखक मिहिर बोस ने सारजा अंतराष्ट्य पुस्तक मेले में प्रधान में नरेंद मोधी पर लेखे 62 बनने के लेखों के संकलन का अनावरन किया है यह अनावरन अभी हाले में किया कहाँ पर सारजा पुस्तक मेले में और यहाँ पर आपको यह ध्यान है इस पुस्तक में 62 बनने है और आपको ध्यान है इसके लेखक कौन है तो मिहिर बोस इस प्रश्ण है मतलब इसके लेखक है अब देखे यहाँ पर हमने अगले पॉइंट में लिखा कि पत्रकार से और यहां पर इसी में अगला पॉइंट है, हलाकि फरवरी में इसका विमोचन ब्रिटेन में किया जा चुका है, अब यहां पर हम पुस्तक के गर सार की बात करें, तो यहां पर हमने इस वाले पॉइंट पर लिका है, तो मिहिर बोस ने परदार्मति नरेंद मोधी और वरतमान भारत के बारे में बात करते हुए कहा है, कि भारत कभी एक महान राष्ट था, लेकिन पिछली सरकारों के दसक में कुसासन के कारण यह अपनी महत्ता खोने रगा, जैसे कि मोधी सरकार द्वारा फिर से प्राप्त कि पुस्तक का सार है जो कि इसी विसे पर कसकता है यह इसका विसे और इसी विसे पर इस पुस्तक में चर्चा किया गया है तो इनका पूरा नाम पहले आप यहां से ध्यान रखे, इनका पूरा नाम है नरेंदर दामोदर्दास मोदी और इनका जन्म 17 सितंबर 1950 को हुआ था और वे 26 मई 2014 से लगतार दूसरी बार भारत के परदान मंत्री बने हैं और शाते साथ आपको यह भी दान रखना है कि परदान दे नरेंदर मोदी वारंसी से लोकसभा संसर भी चुने गए हैं और एक इंपोर्टन पॉइंट यह है कि वे भारत के परदान मंत्री पद पर आशीन होने वाले स्वतंतर भारत में जन्में परदाम व्यक्ति हैं इंपोर्टन पॉइंट है और शाते साथ यहां भी हमारा एक और पॉइंट है इससे पहले वे 7 अक्टूबर 2001 से ले करके 22 माई 2014 तक कुजरात के मुख्य मंत्री रहे हैं और परदान मत्री मोदी भारतर जन्ता पार्टी और राष्टिय स्वसेवक संगी यानिकी RSS के सदस्ट भी है तो यह सारे जोड़ी वे फैक्ट है जो कि आपको यहां पर याद रखना है अब इसके अदरिकते हैं हमने कुछ और पॉइंट को परदान मत्री नरेंद मोदी स समझेगा हमारा यहां पर पहला है सौधी अरब तो सौधी अरब के द्वारा और अब्दुल अजीज अल्शाउद पुरुषकार से 2016 में सम्मानित किया गया था अगर हम बात करें अफगानिस्तान की तो अफगानिस्तान के द्वारा इस्टेट ऑर्डर ऑफ गाजी आमिर अमलिनलाख हौन से 2016 में सम्मानित किया गया फिलिस्तिन के द्वाड गरेंड कॉलर पुरुषकार 2018 से संयूकत अरब अमिराद के द्वारा और और अफ जयद 2019 से रूस के द्वारा सेंट एंड्रियू पुरुषकार 2019 से माल्दिभ के द्वारा रूल आफ निसान इजिद्द 2019 से दक्षिन कोरिया के द्वारा सियोल सामती प्रुशकार 2019 से संवानित किया गया तो यह कुछ विभिन देश और मतलब का सकते हैं तो इलेक्रिक वाहनों पर आधारत अभी हाली में एक पॉर्टल लॉंच किया गया जिसका नाम है इअम्रित पॉर्टल यानि की अफसर नमर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अब यहां पर आपको इस प्रश्न वारे में विश्तरित जान करें देनों कि हाली में भारत ने कॉप 26 सिखर समिलर में इलेक्रिक वाहनों पर इअम्रित पॉर्टल लॉंच किया है इस पॉर्टल का नाम है इअम्रित पॉर्टल जो कि यहां से आपको ध्यान रखना है और इसमें हमारा अगला पाटल को UK सरकार के समर्थन से नीती आयोक के द्वारा विक्सित किया ग पॉर्टल है जिसमें कि इलेक्रिक वाहनों के बारे में सभी जानकारियां सामिल होगी जैसे कि EV को अपनाने उनकी खरीद निवेश के अबसरों नीतियों और सबसीडी के बारे में मित्कों को खतम करना इसमें सामिल है यह आपको यहां पर ध्यान का पूरी तरह से सकता है इसमें यह सार चीज़ें यह अमरे पॉर्टल में सामिल है अब यहां पर हम बात करें कॉप 26 की तो हमने यहां पर इस पॉइंट में लिखा है कॉप 26 में भारत द्वारा यह भी घोशना किया गया कि 2070 तक यह जिरु कार्बन उत्सरजन का लक्ष हासिल करेगा यह जानकारी सकता है कि ओंवाली और शीधा हम पर हम चलते है अगले आथमे प्रशना है कि हाली हमें भारत की सबसे अमीर महला कौन बनी है important प्रशन हो सकता है के बहुत ही स्यधा trending में है और इस प्रशन प्रश्नी का हमारा right answer option number c यानि कि फालगुनी नायर इस प्रश्नी का right answer होगा अब यहां पर अपर अधरलों की हाली में देश की सबसे अमीर महला पर इहां पर यहां पर अचानक चीए मतलब का सकते हैं सबसे अमीर महला कैसे बन गई तो यहां पर हमने आगे लिखा कि शेयर बाजार में beauty और personal care segment की दिगज कमपनी नायका के धमाकेदार entry होने के साथ ही उसकी सतनसापक फालगुरी नायर देश में सबसे धनी self-made महला बन गई तो यहाँ पर अब यह ध्याने का share बाजार की बाद है तो share बाजार में मतलब जो share खरिदा जाता है बेजा जाता है तो इसी अधार पर यह भी हाली में भारत की यह कर सकते हैं अप लोग आए दिन देखते हो कि यूटूब अगरा हर जगह पर इसका share बाजार का बहुत ज़् तो उन्होंने 2012 में नाइका की सुरवात की था एक्शुली में नाइका जो company है यह कर सकते हैं beauty products या पिर कर सकते हैं जो मतलब की cosmetics वगला समयंदे समान होते हैं उसका अंद्रबान करता है जिसका स्थापनों जवात है यह 2012 में क्या था और इसे पहले 2020 में हुरन रिच इंडि की chairman है अब यहां पर आपको एक point और बतातों जो option नमर आप यहां पर D में देख लें Kylie Neiger तो Forbes द्वारा सबसे कम उम्र की अरपती की लिष्ट जारे की थी जिसमें की Kylie Neiger सबसे कम उम्र की अरपती बनी थी तो यह भी जानकारी यहां से आपको ध्यान रखना है चलिए अब यहां पर हम चलेंगे अगले नवे प्रश्ट के हमारा नवा प्रश्ट के 2022 से राष्ट मंडल खेल में किर्केट का पहला मुकाबला किम देशों के बीच होगा इस प्रश्ट के हमारा राइट नर्स है option नमर B यानिके भारत और और ऑस्ट्रेलिया के बीच यह 2022 से राष्ट 2022 को खेला जाएगा और यहां पर अगले पाइंट में लिखा कि इस बार महला क्रिकेट को इस बार महला क्रिकेट को पहली बार राष्ट मंडल खेलों में सामिल किया गया है जो कि टीटी प्रारूप में इसके मुकाबले होंगे इवांग इसका फायंदल मुकाबला साथ इसका अर्थ होता इंटरनेशनल क्रिकेट को पूछे जा सकते हैं इसका मोटो की बात करें तो इसका मोटो के अच्छाई के लिए क्रिकेट इसकी स्थापना हुएती 15 जून उनिशन नौ को आएसेसी का मुक्यार है दुबई सन्युक अरब अमिरात में वरतमान में इसके 106 सदस्य देश है आएसेसी के अधिकारी वासा है अंग्रे जी वरतमान में चेर्मेन है ग्रेग बार्पले जो की न्यूजिलेंड है और साथ इसके जो CEO है यह है जोफ एरलाडिस और यह और अपने पद से इस्तिफाद है जिसके बाद जोफ एरलाडिस आएसेसी के CEO है वरतमान समय में चलिए अब यहाँ पर हम चलेंगे दस्वे प्रश्ण पर हमारा दस्वे प्रश्ण के विश्व निमोनिया दिवस कब मनाया जाता है इस प्रश्ण का हमारा राइट अंसर ऑफस फैलाने और साथे साथ इसके बचाओं के बारे में बताने के लिए हर वर्स यह दिवस मना जाता है जिसके जो सुरुवात हुई थी यह वर्स 2009 से की के थी और इसके हम बात करें तो 12 नॉंबर को ही लोग श्यवा परसासन दिवस भी मना जाता है और यहाँ पर हमने दो किया है कि राष्टिय शीख्षा दिवस परतिक वर्स 11 नॉंबर को मना जाता है और शाथ 14 नॉंबर को वाल दिवस और शाथ विष्व मधों में दिवस भी मना जाता है तो यह सारी जानेकारी यहां से जो समंधित फैक्ट है यह भी द्यान लेकिया चलिए अब यहाँ पर ह हमारा right answer option number A यानि कि भौपाल इस प्रश्न का right answer होगा आपको यहाँ पर विस्तार से बता दूँ कि 15 November 2021 को भारत के पहले विस्व अस्तरिय रेलवे स्टेशन का उद्गाटन मद्दपरदेशी राधने भौपाल के हभीब गंज रेलवे स्टेशन में क्या गया यह आपको ध्यान रखना है यह आज किया जाएगा बलकि यहाँ पर मैंने लिग दिया है क्या गया याचलि मैं किया जाएगा आज यानि कि 15 November आज है तो 15 November 2021 को अब यहाँ पर हमने अगले पर लिखाएग इसमें वो सभी सुईधाई उपलब्द होगी जो की अंतराश्टे हवाई अडडे पर उपलब्द होती है तो यह भी आपको यहाँ से ध्यान रखना है अब देखेज़े यहाँ पर हमने अगले पर लिखाएगा जिसका नाम आपको यहां से ध्यानेक नहीं हब गज जरेल वे स्टेशन इस प्रशन का राइट आंसर है अब यहां पर देखे हमने भौपाल के बारे में एक पॉइंट को एड़ किया है कि हाली में भारत का पहला एक चरा क्लिनिक अस्थाप्रित किया गया है और यह भौपाल अब यहां पर आपको इस प्रशनी बार मतातों कि उरिशा सरकार ने दुर्गटनाओं के पहले उत्तर दाताओं को परसिक्षित करने के लिए रक्षक नाम से अपनी तरह के पहले सरक्षक पहल की सुरुआत की है इस पहल का नाम है रक्षक जो यहां से आप ध्यान के मुख्यमंतरी नवीन पतनायक तथा राजपल गनेशी लाल है और शाथ साथ यहां पर भुवनेश्वर के बात है तो एक पॉइंट याद रखें कि भुवनेश्वर पूरे भारत का ऐसा पहला सहर है जो ही सत प्रतिस्वत को भी टिका करन का लक्ष हासिल करने वाला सहर बना था यह आपको यहां से ध्यान लगना है और यहां पे हम बात करें उडिशा की तो उडिशा की गंदमाल हल्दी को हाली में जी आई टेक परदान किया गया था अब यहां पे मारा अगला बाट है इसी में अटल मेशन फोर रिजुगनेशन अर्बन ट्रांसफरमेशन य वर्ल्ड कीक बॉक्सिंग चेंपियंशिप में अंडर 16 वर्ग में स्वर्ण बदक जीता है कम्प्लीट जैनकारी मैं आपको इस प्रश्ण से समंदित दिया है बताए इस प्रश्ण का राइट अंसर क्या होगा और यह चीज़ा नहीं के जो भी लोग आप यहां पर कमेंट झाल